आज सुबह से ही मद्दान जारी है और कई तस्वीरे भी हमारे पास आ रहे हैं और अब हम आपको मद्दान की तस्वीरे दिखाते हैं। वोट को कास्ट करते हैं तो आप देख सकते हैं कि राश्टपती उपराश्टपती सब अपनी सामाजिक जिम्मेदारियों को निभाने के साथ साथ लोगतंत्र के इस परव में जो अपनी वोट को कास्ट करने के लिगे और अब उत्तरपदेश में तमाम जगों पर लोग जो है अपने घरों से निकलें और मदान के इंद्रों तक आएं तो ये दो तस्वीर हैं इस वक्त राश्पती और उप्राश्पती देश में दो प्रमुक पद हैंगे राश्पती और उप्राश्पती दोनों जो बद हैं उन पदों का अपने आप में एक विषश महत्व है और राश्पती और उप्राश्पती दोनों हो वोट कास्ट करने के लिए मद्दान के इंद्रों पर पहुँचे शाली राज्य बने और मुझे लगता है विक्सित भारत का जो सपना देश देख रहा है और हमारा नित्रत दिखार बता भी रहा है कि कैसे बनेगा उस तरफ ध्यान देते वे अपना वोट कास्ट करना चाहिए अब तो यह है कि तीन सो सतर की तरफ हम लोग बढ़ चुके हैं भार्चे जनता पार्टी और चार सो के पार का जो नारा है जो हमाई प्रधान मनती है हमाई लीडर मोदी जी ने दिया उसकी तरफ हम लोग अग्रसर है और इस बीज प्रयाग्राच से बड़ी ख़बर आ रएगए तीन बुथों पर ईवियम खराब होई ये जो जो जानकारी है आ रहे ही जानकारी फिलहाल निकल कर सामने आ रहे है तीन बुथों पर EVM खराब हुई है जिसकी विज़े से जो मद्दान केंदर पर लोग लगे हुए थे लाइनों में उनको इंदजार करना पड़ रहा है ये बड़ी कबर हम आपको बता रहे है प्रियागराज में तीन बुथों पर EVM खराब हुई है हम बूत संख्या भी बता रहे हैं 328,930 पर EVM खराब हुई है और बड़ी कबर जॉनपूर से भी आ रहे है नायकपूर में कम वोटिंग सुबह से अभी तक सिर्फ 2% मद्दान हुआ है बूत 178 पर अब तक सिर्फ 2% मद्दान हुआ है तो यह बता रहे हैं आपको सिर्फ 2% वोटिंग अब तक हुई है जॉनपूर से बड़ी ख़बार रायकपूर में कम वोटिंग अब तक हुई है सिर्फ 2% मद्दान अब तक हुआ है दरंजे सिंग ने भी अपनी पत्ती शुरी कलास सिंग के साथ पहुँच का अपने वोट को कास्ट किया है वो तस्फीर हम जॉनपूर से आपको दिखा रहे हैं जॉनपूर के सियासी रण में प्रिपाशंका श्रिंग का मकाबला बाबू सिंग को श्वा से है और धरंजे सिंग ने अपनी पत्ती शुरी कलास सिंग के साथ पहुँच का अपने वोट को कास्ट किया है और पताबगर से भी एक बड़ी खबार इस वक्त आ रहे है बूट 27 सग्रा में एवियम खराब हुआ है बूट 294 नरायनपुर में भी एवियम खराब हुई है एवियम खराब होने से मद्दाता वहां पर परिशान है यह बड़ी खबार इस वक्त हम आपको बता रहे है मद्दाता परिशान है बूत पार, EVM खराब होने से लोग को दिक्कतों का सामना करना पढ़ रहा है लोग वहाँ पर लाइनों में लगे हुए हैं लेकिन अपने वोट को कास्ट नहीं कर पा रहे हैं तो लगातार हम आपको दिखा रहे हैं और तमाम कास मेमान लगातार हमारे साथ बने गुए हैं मनिज शुकला बीजेपी के प्रवक्ता हमारे साथ लगातार बने गुए हैं प्रवक्ता एस्पी के संजे राना राजनतिक विसली शक हैं वो भी हमारे साथ चर्चा में हैं मनिजबाई जिस तरीके से हम लोग बात कर रहे थे समाजवादी पार्टी ने काउंटर किया कि किस तरीके से वो कह रहे हैं कि विकास की बात की सड़के ने बनी हैं लोग कि समाजवादी पार्टी के लोग बया कर रहे हैं या इसके पीछे कारण कोई और है जिस तरीके से पिछले 10 साल में विकास हुआ है सड़क बिजली पानी के छित्र में काम हुआ है उसके नाते से लोगों की आकांचाएं बढ़ी है और लोगतंतर में सब को अपनी बात को रखने का अधिकार है अगर कहीं विकास में कोई चीज छूट गई है तो बारती जन्ता पार्टी इसको संग्यान मिलेगी लेकिन आपके माध्यम से मेरा अपील है कि अपने मद्दान का प्रयोग जरूर करें और हम को पता 19 मार्ट 2017 के पहले समाजवादी पार्टी की सरकार साम चार बजे के बाद उत्तर प्रदेश के सभी जिलों में जन्रेटर के काले दूए से पूरा जिला जो है वो धक जाय करता था यह बात करेंगे विकास की हमने विकास भी किया है और विरासत को भी समाला है बुरियादी सुविदाओं को समाज के अंतिम जोर तक पहुचा है वहीं अयोद्या काशी विंद्याचल को कुशी नगर चित्रकूट और मतुरा में जो हमने विरासत को समाला है उसके नाते से नकेवल धार्मिक दृष्ट्र उसको देखना चाहिए बल्कि आर्थिक दृष्ट्र देखिए आज अज योद्या के दस जिले कम से कम उसके न पास नौ बजे का पूल परसेंटेज आ गया उसको दर्षकों तक पहुचाना सबसे पहले जरूरी है और यहां पर यह सबसे पहले लगातार हमारी स्क्रीन पर आप देख रहे हैं कि आपके यहां पर जहां पर मद्दान आज हो रहा है वहां पर अब तक 9 बजे तक कितने फीसद मद्दान हो चुका है और ऐसे में न्यूज 18 भी एक जिम्मधार न्यूज चैनल है आम जंता से सरुकार के मुद्दे हम लगातार उठते रहते हैं और सुनिया गांधी की तस्वीर इस वक्त आप देख रहे हैं और सुनिया गांधी की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं सुनिया गांधी राहु आप देखिए राहूल गांधी को और सुनिया गांधी को आप देख रहे हैं अपना वोट कास्ट करने के लिए यहां पर पहुंचे हैं दोजार चौबिस के सियासी दंगल में यह तस्वीर आप देखिए सोनिया गांधी और राहूल गांधी की तस्वीर इस वक्त हम आपको दिखा रहें राहूल गांधी और सोनिया गांधी अपना वोट कास्ट करने के लिए यहां पर पहुंचे हैं वो तस्वीर हम आपको दिखा रहें राहूल भी साथ में मौझूद और वोटकास्ट करने के लिए वो पहुँँचे हैं मद्दान करने के लिए सूनिया गाधे और राहूल गांधी पहुँचे हैं वो तस्वीर हम दिखा रहे हैं आपको मनीश चुकला जी हमारे सात लगातार पने को हैं मनीश भाइ सबसे बढ़ी बात किये मत्दान केंद्रों पर जाते हैं और स्याही लगी उंगली दिखाते हैं तो एक गर्व महसूस होता है एक लोकतंत्र के पर्व में भागिदारी करने के बाद एक अलग confidence महसूस होता है आपको लगता है कि हर किसी को चाहे वो किसी भी कोने में हो उसको इस जिम्मेदारी को इस निर्वाहन को करना चाहिए करना चाहिए अगर पसाल तक हक से अपने जनम प्रतिन्धी से उनके कर्तवियों को और उनके दायित्तों के निर्वहन की गरणफेचा आपको करनी है या आप करते हैं तो अपने भी दायित्तों करता करना चाहिए और देखें हम लोग समाजिक राजनितिक छेतर में काम करते हैं तमाम लोग जब मिलने आते हों कहते हैं कि हमने आपको ओड दिया था यह जो confidence है वो मतदान सही किसी को मिलता है मतदान अवश्य करें और मतदान ही वो मतदान ही वो आपके पास साधन है जिसके नाते से आप अपनी विचारों को प्रकट कर सकते हैं कि अमूग पार्टी से हम खुश है या दुखी है दीपक जी मैं आपका भी रेक्शन इस पर चाहूँगा आप समाजवादी पार्टी के स्पोक्सपरसन है आप किस तरीके से देखते हैं जब बड़े तितनेता चाहे अंग राश्पती की बात करें और प्राश्पती की बात करें जो बड़े पदों पर आसीन है वो लोग भी या सूनिया गांदी राहूल गांदी भी वोटकास करने के लिए गए हैं तो क्या मेसेज जाता है ये दो दिन पहले कहा कि आठ लाग लटनों में घर वाले परिवार वाले विजली संकट जे लेंगे तो ये क्या विजली संकट जे लेंगे और बात रही स्वास के अन्पम जी स्वास में यहीं से स्वास मंतरी आते हैं और लखनू में जो है अभी आपने देखा होगा कुछ दिन पहले मरमात कर देने हो रहा देश किस तरिके से एक डॉग एक कुटा जो इनसान का हाथ ले करके जा रहा है ये बात करेंगे स्वासिक चल रोजगार की सलकों का हाल खसता हाल है सलके अभी आए दिन जो है सलके धस तो क्या बात करेंगे सलक बिजली पानी की ये बात कर रहे थे जनता देखे सब देख रही है जनता सब आकलन कर रही है और जनता इसी आधार पर वोट देने जा रही है क्योंकि जनता ने मन बना लिया कि दस साल में सिवाए जुमलेबाजी के नोंने कुछ नहीं किया और सा जाप्ट जो है रोज बेरोजगार नोजवान चात्रों के भविस के साथ कर खृफार करने का काम किसी पार्टी ने किसी सरकार ने किया तो भर दिंदा पार्टी की सरकार ने किया नहीं सवाल यहां पर यह भी खड़ा होता है कि जिस तरीके से आप दिपक भाई कहे रहे हैं तो ऐसे में क्या इस पार जो चुनता है इस सब चीजों को ध्यान में रखकर वोटिंग कर रहे हैं और इसका फाइदा आपकी पार्टी को होने वाला है यह मैं नहीं कह रहा हूँ यह तो देनिक इंदुस्तान कह रहा हूँ उसके ओपर यह चैलेंज करते मानानी का दावा टोक दें कि हमने तो विजली दे ती तुम गलत को चाप रहा हूँ यह हम नहीं कह रहे हैं यह तो यह राजधानी है लखनो उत्तर प्रदेश के राजधाने राजधानी में यह बनियादी बुद्धों की बात कर रहे हैं विजली पारी यह सा सारे वुद्धे हैं जिनको जनता ध्यान में रख रही है सुलीजे मैं जवाब ले लूँ एक बार आपने अपनी बात रख लिए इतनी देर से इतनी देर विजली नहीं रहेगी यानि रिपेयर करने के अच्छा सूचना दे के अगर विजली काटी जा रहे है किसी विशेथ चेत्र में यानि कोई रिपेयर की में वस्ता होगी हाँ ये जरूर कह सकते हैं जिनके समय में बिजली जाती जादा थी आती कम थी और ये लखरों से कहिए बाहर निकलें सुल्तान पुर प्रताफगर पूर पूर इलाबाद मचली जहर हमेट कर रेकर जहां चुला हो रहे हैं तो 19 मार्ट 2017 के पहले 8 से 10 गंटे 11 गंटे से जादा ब समाजवादी पार्टी की सरकार में बिजली की क्या दसाती और भारती जंता पार्टी के सरकार के समय में क्या दसाती आम जंता से सवाल करा लिजेगा हमको ये विस्वास है कि निश्यत रूप से जब जब जबाब आएगा तो दीपक जी का मुव बंद हो जाएगा अभी सम अच्छन पर डाका डाल रही है इंडीकट बंदन और कह रही है संभिताम बाबा साम ने कहा था कि धर्म के अधर पर आरच्छड नहीं होगा लेकिन राहूल गादी अखिलेश यादो लालू प्रसाद यादो बार-बार कह रहे हैं कि मुसल्मानों को आरच्ड देंगे मंता ब किया भारत इंडोस्तान सनातन है कल भी था आज भी है पर कल भी रहेगा यह जो और बैस वक्त रोकरा हूं मनीच भई आपको राहूल गांदी वोटकास्ट करने के बाद बाहर आए हैं सुनिया गांदी बाहर आई हैं कुछ कह रहे हैं मीडिया के सवालों उपर जरा सुनते एक बार और यहां पर वोटकास्ट करने के बाद बाहर आए हैं मीडिया से बातशीत करने की कोशिश की जा रहे हैं तमाम जिसमाता मौझूद हैं महाँ पर वो बात करने की कोशिश करने लेकिन बिना बातशीत किये यहां पर वो चले गए हैं यह तस्वीर आप देखिए र वोटकास्ट करने के बाद और वहां से वो आगे की लिए निकल गए हैं वो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं राहूल गांदी ने और सूनिया गांदी ने मद्दान किया है चुटे च्रण में और देखें यहां पर सेलफी एक तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं कि राहूल कार वो निकल गए राहूल गांधी लगातार जिस तरीके से छटे च्रण में मद्दान हो रहा है अपनी मा के साथ वोटकास करने के लिए पहुचे मनीश पाई मेरे साथ बने कुए है दीपक रंजन जी भी मेरे साथ बने कुए है और सबसे बहत पूर्ण ये है कि इसे भी हम चरचा जारी रखेंगे तमाम जो जनकारिया मिल रही है अलग-अलग सीटों से कहाप बार एवियम खराब हो रही है वो भी जनकारिया आम दे रहे हैं लेकिन लगातार आयोक के अफसर भी सब पर नजर बनाये को हैं सबसे बड़ी कवरेज यहाँ पर लगातार जारी है सब सबसे तेज कवरेज यहाँ पर जारी है और ग्राउंड जिरो से हर तस्वीर हम अपने दर्शकों तक सबसे पहले पहुचा रहे हैं